हेलो एवरीवन, तो आज के लेक्चर में हम लेके आए हैं कॉम्प्लेक्स नंबर। तो ये हमारा पहला लेक्चर है कॉम्प्लेक्स नंबर का। तो कॉम्प्लेक्स नंबर स्टार्ट करने से पहले एक चीज स्टडी कर लेते हैं, आयोटा। ओके, आयोटा क्या होता है, इसको आई से डिनोट करते हैं। तो आयोटा की वैल्यू रूट माइनस वन के बराबर होती है। आयोटा की वैल्यू रूट माइनस वन के बराबर होती है। ये आया कहाँ से, देखो मैं बताता हूँ। लेट से मैंने बोला आपको x square plus one is equal to zero, तो फाइंड एक्स। मैंने बोला कि आपको एक्स फाइंड आउट करना है, ठीक है। देखो अगर एक्स मैं बोल रहा हूँ कि रियल है, लेट से मैं पहला केस ले रहा हूँ, मैंने बोला एक्स रियल है, एक्स कहाँ बिलोंग कर रहा है, रियल को बिलोंग कर रहा है, ये पहला केस है मेरा। ओके, तो क्या कोई कोई सॉल्यूशन आएगा? नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? देखो कि x square plus one is equal to zero है, ये क्वांटिटी पॉजिटिव है या इक्वल टू जीरो हो सकती है, और ये क्वांटिटी प्लस वन है, मतलब दोनों ही क्वांटिटी पॉजिटिव है। दो पॉजिटिव क्वांटिटी का सम जीरो आ रहा है, तो ऐसा तो कोई पॉसिबल नहीं है। दो पॉजिटिव क्वांटिटी का सम जीरो आ रहा है, ऐसा कभी पॉसिबल नहीं है, है ना, अगर वो रियल है तो ठीक है, इसका रियल सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करता। तो जो आयोटा आया वो कैसे आया मैं बता रहा हूँ कि उन्होंने क्या किया, एक्स स्क्वायर माइनस वन इधर करके ले गए और एक्स के ऊपर रूट ले लिया, ठीक है, ऐसे रूट ले लिया इसका, क्लियर है। तो इन्होंने इसको क्या बोला, इन्होंने इसको बोला कि इसको आयोटा लिख लो, इसको इस रूट माइनस वन को आयोटा लिख लो, तो इसको बोलते हैं non real numbers, non real number that is iota. तो आयोटा की उत्पत्ति यहां से हुई है, मतलब आयोटा यहां से आया है इनके माइंड में, क्लियर। तो ये एक नॉन रियल सॉल्यूशन है इस इक्वेशन का, x square plus one is equal to zero, ये एक नॉन रियल सॉल्यूशन है। तो आयोटा क्या होता है, रूट माइनस वन होता है। ये आया कहां से, अभी तक हमने ये सीखा, क्लियर। चलो आगे चलते हैं। अब देखो कि आयोटा की वैल्यू रूट माइनस वन होती है। अगर मैं दोनों साइड स्क्वायर कर दूं तो आयोटा स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, माइनस वन के। ओके, मैं दोनों साइड आयोटा की मल्टीप्लाई कर दूं अगर इस इक्वेशन में, इस वाली में, तो आयोटा क्यूब माइनस आयोटा के बराबर हो जाएगा, क्लियर है। ओके, अब मैं दोनों तरफ फिर से आयोटा की मल्टीप्लाई कर दूं तो आयोटा की पावर फोर माइनस आयोटा स्क्वायर हो जाएगा, और आयोटा स्क्वायर की वैल्यू देखो ऊपर आपने माइनस वन बोली है, तो माइनस वन, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन और बाहर माइनस है तो प्लस वन हो जाएगा, क्लियर है। तो, तो अब तुम जैसे आगे चलोगे, मतलब मैंने क्या करना चाहा कि मैंने आयोटा की पावर वन का आंसर तो आयोटा होता है, आयोटा की पावर टू का आंसर माइनस वन होता है, आयोटा क्यूब का आंसर माइनस आयोटा होता है, आयोटा फोर का आंसर प्लस वन होता है। उसके बाद अगर आप आयोटा फाइव लिखते हो, राइट, आयोटा फाइव लिखते हो तो दोबारा से आयोटा आ जाएगा क्या? तो यानी कि इसके बाद, इस चार की पावर के बाद ये रिपीट करने लग जाएगा अपनी वैल्यू, फिर आयोटा आएगा, फिर माइनस वन आएगा, फिर माइनस आयोटा आएगा, फिर प्लस वन आएगा। तो यानी कि चार के बाद रिपीट कर रहा है, यानी कि इसकी साइक्लिसिटी फोर है, इसकी साइक्लिसिटी फोर है कि चार की पावर के बाद रिपीट करेगा। क्लियर? इसका क्या मतलब है, इस साइक्लिसिटी का क्या मतलब है, मैं बता रहा हूँ। देखो कि अगर मैं लिखूं four n plus one, four n, four n plus three, sorry two लिख लो, iota four n plus three, ठीक है, मैंने ये लिखा, ठीक है। तो यानी कि इस आयोटा के ऊपर ऐसा नंबर है जिसको four n plus one type का कोई नंबर है, four n plus one type का कोई नंबर है, यहाँ पे फोर एन प्लस जीरो टाइप का है, तो मैंने ये फोर के मल्टीपल के फोर इंक्लूड्स वाले फॉर्म में लिख दिया मैंने ये, तो इसका आंसर तो वन आएगा, इसका आंसर आयोटा आएगा, इसका आंसर माइनस वन आएगा और इसका आंसर माइनस आयोटा आएगा। क्लियर? ठीक, कैसे आया, कैसे आया वो देखो, ठीक है। साइक्लिसिटी का मतलब ये होता है, ठीक है ना, जो मैं लिखना चाह रहा साइक्लिसिटी का मतलब ये होता है। देखो मैं समझा रहा हूँ इसको डिटेल में कि कैसे क्या होता है। देखो लेट से मैंने लिखा है आयोटा की पावर फोर एन, तो कोई बच्चा इसको इस तरह से ले सकता है कि फोर को अंदर ले गया और उनको यहाँ पर रख दिया, तो आयोटा फोर की वैल्यू तो वन होती है, तो वन की पावर एन तो वन आ गया, ठीक है। यानी कि आयोटा फोर एन की वैल्यू वन है अल्टीमेटली, आयोटा फोर एन की वैल्यू क्या है, एन है। तो इधर देख लो फोर एन प्लस वन को आप ऐसे सकते हो iota four n into iota, ठीक है। फोर एन की वैल्यू तो आपकी वन है ऊपर से, तो ये तो आयोटा आ गया, one into iota iota. Same logic यहाँ पे लगा दिया आपने फोर एन प्लस टू के लिए कि iota four n into iota square, iota square की वैल्यू माइनस वन और आयोटा फोर एन की वैल्यू वन, तो ये माइनस वन आ गया। नेक्स्ट है four n plus three, so iota four n plus three है ना, तो इसको इंटू आयोटा की पावर थ्री लिख लेते हैं। फोर एन की वैल्यू वन, आई क्यूब की वैल्यू, आई क्यूब की वैल्यू ऊपर से क्या है माइनस आयोटा, तो ये माइनस आयोटा आ गया। ओके, तो यानी कि हम इससे हम क्या कंक्लूड करना चाह रहे हैं, इससे हम क्या कंक्लूड करना चाह रहे हैं, अगर मैंने इस तरह से लिखा साइक्लिसिटी फोर थी इसलिए मैंने four n plus zero, four n plus one, four n plus two, four n plus three type से लिखा। फाइव होती तो five n, five n plus one, five n plus two, five n plus three, five n plus four लिखता मैं, यहाँ फोर है तो फोर का यूज कर रहे हैं। क्लियर?
ओके, इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मैंने लेट्स से मैंने आयोटा की पावर थ्री टू वन की वैल्यू क्या होगी, जैसे मैंने ये क्वेश्चन पूछा आपसे, तो आपको कुछ नहीं करना, बस ये पता लगाना है कि ये नंबर किस टाइप का है, ये नंबर किस टाइप, किस टाइप से मतलब कि इसको फोर से डिवाइड करोगे कि ये फोर एन टाइप का है, ये फोर एन प्लस वन टाइप का है, ये फोर एन प्लस टू टाइप का है, या फोर एन प्लस थ्री टाइप का, हम ये पता कर लेंगे। तो थ्री ट्वेंटी वन को जब आप फोर से डिवाइड करोगे तो ये number four n plus one plus one वाली कैटेगरी में आ जाएगा, क्योंकि इसका रिमाइंडर वन आएगा, ठीक है ना। इसका रिमाइंडर कितना आएगा, वन आएगा। तो वन रिमाइंडर पे फोर एन प्लस वन पे आंसर क्या आता है, आयोटा आता है, तो इसका आंसर कितना आएगा, आयोटा। क्लियर है? तो इस तरह से हम केवल रिमाइंडर निकाल के ही बता सकते हैं। तो अब, अब है ना, बार बार हम ये नहीं लिखेंगे फोर एन प्लस वन नहीं लिखेंगे, डायरेक्ट इसको फोर से डिवाइड करेंगे और यहाँ पे इसकी जगह पे रिमाइंडर लिख देंगे। तो रिमाइंडर कितना है, वन, डायरेक्ट वन लिख देंगे, तो आयोटा आंसर। और देख लो, ये लिख दिया से मैंने ना, तो इसको फोर से डिवाइड करो, तो फोर से डिवाइड करना, लास्ट की दो नंबर को डिवाइड कर लो बस, और किसी को डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। लास्ट की टू डिजिट को डिवाइड कर लो आप 95 को, ठीक है। तो रिमाइंडर कितना आएगा इसका, थ्री आएगा आई थिंक। इसका रिमाइंडर कितना आएगा, थ्री आ जाएगा। तो आयोटा क्यूब की वैल्यू कितनी होती है, माइनस आयोटा। आयोटा क्यूब की वैल्यू कितनी होती है, माइनस आयोटा। तो इस तरह से कोई भी पावर आयोटा के ऊपर दे रखी हो आपको, तो आप निकाल सकते हैं। लेट्स से मैंने दिया 260 फैक्टोरियल दे दिया, 260 फैक्टोरियल, राइट। तो 260 फैक्टोरियल की वैल्यू क्या होगी, एक्चुअली ये 260 फैक्टोरियल क्या है, फोर का मल्टीपल है, क्योंकि इसमें फोर आएगा ही आएगा, है ना, फोर आएगा ही आएगा। तो फोर आएगा यानी कि इसका रिमाइंडर जीरो है, तो आयोटा की पावर जीरो यानी कि इसका आंसर कितना है, वन। तो इस तरह से आप कोई भी नंबर की कैलकुलेशन कर सकते हो अगर आयोटा की पावर की फॉर्म में दिया हुआ है। क्लियर? तो ये डिटेल में था आयोटा के बारे में कि आयोटा कैसे काम करता है, राइट। आगे वो डिटेल पढ़ेंगे, पहले हम प्रॉपर इसकी डेफिनेशन पे आते हैं कि कॉम्प्लेक्स नंबर की डेफिनेशन क्या होती है। कॉम्प्लेक्स नंबर, तो पहला पॉइंट क्या है, कॉम्प्लेक्स नंबर को जेड से डिनोट किया और इसको लिखा ए प्लस आयोटा बी। किसी किसी बुक में एक्स प्लस आयोटा वाई भी मिल सकता है, तो उससे कोई घबराने वाली बात नहीं है। लेकिन यहाँ पे मेन क्या है कि ए और बी, मैं ए और बी पे डिस्कस कर रहा हूँ। ए बी आपके बिलोंग करते हैं रियल नंबर, मतलब ये आपकी वैल्यू रियल होनी चाहिए, ए और बी रियल होनी चाहिए। आयोटा आपको पता ही है रूट माइनस वन है, ठीक है। आयोटा यहाँ पे क्या है, रूट ऑफ माइनस वन, ये आपको पता होना चाहिए। तो this is the definition of complex number. A और बी यहाँ पे रियल होने चाहिए, ये याद रखना। ए और बी यहाँ पे क्या होना चाहिए, रियल होने चाहिए। ओके, अच्छा ओके, यहाँ पे सेकंड पॉइंट क्या है, A is the real part of complex number Z, okay, and B is the imaginary part, imaginary part of complex number Z. Clear है? तो मतलब ये Z के जो Z में लिखा है कॉम्प्लेक्स नंबर, अगर मैं A की बात करूं तो ये रियल पार्ट है, अगर मैं B की बात कर रहा हूं ये इमेजिनरी पार्ट है। तो याद कैसे करेंगे, जहां पे आयोटा लिखा है वो इमेजिनरी पार्ट है, जिसके साथ आयोटा लिखा हुआ है वो इमेजिनरी पार्ट है आपका। क्लियर है? ओके, मान लो मैंने ये लिखा कहीं पे कि z is equal to c plus I d, और मैंने कुछ नहीं बोला, मैंने आपसे पूछा कि इसमें रियल पार्ट क्या है, इमेजिनरी पार्ट क्या है। ओके, आपका रियल पार्ट क्या है और इमेजिनरी पार्ट क्या है। तो आप c और d नहीं बोलोगे कि c रियल है d इमेजिनरी, ये नहीं बोलोगे जब तक आपको ये ना पता हो कि c and d belongs to real, तब तक आप कमेंट नहीं करोगे। जब तक आपको ये इन्फॉर्मेशन नहीं गिवन है कि सी और d रियल नंबर है, तब तक आप कमेंट नहीं करोगे। क्यों? मान लो वो ये भी तो बोल सकते हैं ना कि c भी एक कॉम्प्लेक्स नंबर है। मान लो किसी ने दिया c कॉम्प्लेक्स नंबर है टू प्लस थ्री आयोटा और d भी एक कॉम्प्लेक्स नंबर है फाइव माइनस थ्री आयोटा, तो अब तो उसके रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट चेंज हो जाएंगे। तो इसलिए ध्यान रखना कि जब तक ये ना बोले कि सी और डी रियल है तो ये रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट नहीं है इस कॉम्प्लेक्स नंबर के। ओके, ये तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट थे जो हमने डिस्कस कर लिए। क्लियर है क्या? Okay, fourth point, fourth point क्या देखा हमने, मान लो किसी कॉम्प्लेक्स नंबर में ए जीरो है, मान लो किसी कॉम्प्लेक्स नंबर में ए जीरो है तो, तो जेड क्या हो जाएगा, आयोटा बी टाइप। इस नंबर, इस कॉम्प्लेक्स नंबर को हम क्या बोलेंगे, प्योरली, प्योरली इमेजिनरी। ठीक है, इसको क्या बोलेंगे, प्योरली इमेजिनरी। मान लो किसी में बी जीरो है, किसी में बी जीरो है, तो जेड क्या होगा, ए हो जाएगा। इसको क्या बोलेंगे हम, प्योरली रियल। ठीक है, प्योरली रियल बोलेंगे इसको। क्लियर है? इसको क्या बोलेंगे भाई, प्योरली रियल बोलेंगे। इसको क्या बोलेंगे, purely imaginary number, purely imaginary number, purely real number. ठीक है, ये आपका फोर्थ पॉइंट हो गया। फिफ्थ पॉइंट आपको क्या याद रखना है, फिफ्थ पॉइंट आपको क्या याद रखना है, देखो आपने ये पढ़ा होगा बचपन में अपने कि मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, ठीक है, मैं इसको लिखता हूँ, लेकिन ये गलत है, है ना, ये क्या है बेटा, गलत है। ये इसको आप तभी ऐसे ले सकते हो, इसको कब ले सकते हो ऐसे, या तो ए और बी दोनों पॉजिटिव हो, ए और बी बोथ बोथ पॉजिटिव, या तो ये हो कि दोनों के दोनों पॉजिटिव है, बहुत पॉजिटिव, या फिर एटलीस्ट नेगेटिव, एटलीस्ट नहीं बोलेंगे, एटलीस्ट नहीं बोलेंगे, एटलीस्ट में दोनों भी आ जाएंगे ना, है ना। तो one have one is at most one is negative, at most one is negative, ठीक है, एटमोस्ट वन नेगेटिव। मतलब देखो समझा रहा हूँ, मान लो मैं लिखा two into root two into root three, तो इसको तो आप लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो भाई, इसको रूट टू इंटू थ्री लिख सकते हो, तो ये रूट सिक्स के बराबर आ जाएगा, राइट, ये सही है स्टेटमेंट। अब मैंने बोल दिया कि दोनों के दोनों negative, minus root two minus root three और यहाँ पे माइनस टू माइनस थ्री, ठीक है। अब देखो यहाँ से आंसर निकालो, ये तो टू आयोटा है, ये क्या है, ये रूट थ्री, सॉरी ये ये रूट थ्री आयोटा है, और ये क्या है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, तो ये रूट सिक्स है। तो यहाँ पे तो ये रूट टू रूट टू मिलके रूट सिक्स हो गए, मल्टीप्लाई हो गए, क्योंकि प्लस में तो वो रूल लग, लग जाता है, और आई स्क्वायर हो गया ये, और ये हो गया रूट सिक्स, तो ये minus root six root six के बराबर आ गया, तो गलत है, minus root six root six के बराबर नहीं होता, यानी कि ये फेल हो गया यहाँ पे डेफिनेशन। तो अगर दोनों के दोनों नंबर नेगेटिव है तो ये डेफिनेशन फेल हो जाएगी जो ऊपर लिखवाई है हमें, root A into root B equal to root A B, ये फेल हो जाएगी। ये तभी वैलिड है दोनों पॉजिटिव हो या एटमोस्ट एक नेगेटिव हो, कम से कम मतलब एक तो नेगेटिव होना चाहिए, दोनों नहीं होने चाहिए, ठीक है। नेगेटिव वाला कैसे देख लेते हैं हम कि कोई भी एक नेगेटिव है, है ना, मान लो मैंने ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है, तो क्या लिखोगे, टू माइनस का ये है माइनस आया था, तो ये टू आयोटा हो गया, रूट टू आयोटा, ये तो रूट थ्री है, ये भी क्या हो गया, रूट सिक्स आयोटा हो गया, तो ये रूट सिक्स आयोटा आ गया, ये भी रूट सिक्स आयोटा आ गया, तो ये तो बराबर है, तो यहाँ पे सही है, अब सही है, अब कोई दिक्कत नहीं है। तो ये याद रखा कि दोनों नेगेटिव नहीं होने चाहिए, ठीक है, दोनों नेगेटिव नहीं होने चाहिए, एक का साइन डिफरेंट होना ही चाहिए, ठीक है, दोनों पॉजिटिव चलेगा, ठीक है ना, दोनों दोनों पॉजिटिव चलेगा। दूसरी चीज क्या याद रखनी है सिक्स पॉइंट, कॉम्प्लेक्स नंबर में, कॉम्प्लेक्स नंबर में आप ये नहीं बोल सकते, लेट्स से मान लो ये कॉम्प्लेक्स नंबर जेड वन है ए प्लस आयोटा बी, और एक कॉम्प्लेक्स नंबर जेड टू है सी प्लस आयोटा डी, ठीक है। ये तो कॉम्प्लेक्स नंबर में, कॉम्प्लेक्स नंबर में आप ये नहीं बोल सकते कि ये कॉम्प्लेक्स नंबर इससे बड़ा है या फिर ये कॉम्प्लेक्स नंबर इससे बड़ा है, ठीक है ना। ऐसा कोई इंफॉर्मेशन नहीं होती, ये एब्सर्ड है, ऐसा कुछ नहीं होता है कॉम्प्लेक्स नंबर में, राइट, ठीक है। मतलब आप कंपेयर नहीं कर सकते क्वांटिटीज को, कॉम्प्लेक्स क्वांटिटीज को यू कांट कंपेयर कि ये बड़ा है ये छोटा है, क्लियर। उसका लॉजिक हम बाद में बताएंगे आगे कि ये इसका लॉजिक क्या है, कि क्यों नहीं कर सकते, ठीक है जी, ओके। अगर दो कॉम्प्लेक्स नंबर नेक्स्ट है, मान लो ये दो कॉम्प्लेक्स नंबर है ए प्लस आयोटा बी और सी प्लस आयोटा डी, अगर ये दो कॉम्प्लेक्स नंबर इक्वल हैं, अगर ये दो कॉम्प्लेक्स नंबर इक्वल हैं तो a plus iota b is equal to c plus iota d, तो इसका रियल पार्ट रियल पार्ट के बराबर होगा, यानी कि ए इज इक्वल टू सी, और इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट के बराबर होना चाहिए, तभी ये दोनों इक्वल होंगे, अदरवाइज इक्वल नहीं होंगे। क्लियर है? चलो नेक्स्ट एट पॉइंट देखो। अगर मैंने लिखा कि a square plus b square is equal to zero, तो मैंने ये नहीं बोला कि ए और बी रियल है यहाँ पे, मैंने ये नहीं बोला कि ए और बी क्या यहाँ पे रियल है। तो अगर ए और बी रियल है, मान लो मैं पहला केस ले रहा हूँ कि ए और बी रियल है, A and B are reals, ठीक है, ये रियल है, real, reals number, real numbers, ठीक है, रियल नंबर्स लिख दिए। तो ए की वैल्यू जीरो आएगी और बी की वैल्यू भी जीरो आएगी अगर ये रियल है। लेकिन अगर मैंने कुछ नहीं बोला कि ना ये, मैं बोल रहा हूँ कि ये रियल नहीं है, ठीक है, मैं बोल रहा हूँ कि ये रियल नहीं है, तब इसके सॉल्यूशन बहुत ज़्यादा पॉसिबल है। क्यों पॉसिबल है? देखो आप इसको इधर लेके आ जाओ, a square is equal to minus b square, दोनों साइड रूट ले लो, so a is equal to b iota, ठीक है, और प्लस माइनस बी आएगा, a is equal to plus minus b iota, ठीक है। ऐसा तो बी की वैल्यू आप कुछ भी रख लो यहाँ पे, तो उसके अकॉर्डिंग ए और बी की वैल्यू बहुत ज़्यादा आ जाएंगी, राइट। क्लियर है क्या? ठीक है ना। तो अगर ये कॉम्प्लेक्स नंबर है तो आप ये बोल सकते हो कि a zero, a not equal to zero, b not equal to zero, ये आप बोल सकते हो अगर ये कॉम्प्लेक्स नंबर है तो। क्लियर है? अदरवाइज तो वो रियल नंबर में आ जाएंगे, ठीक है। अगर जे, अगर ए और बी कॉम्प्लेक्स नंबर है तो a not equal to zero, b not equal to zero भी सॉल्यूशन के, ये सॉल्यूशन के अलावा भी ये सॉल्यूशन आएंगे। चलो आगे चलते हैं।
ठीक है जी, तो इतने आठ पॉइंट लिखवा दिए हमने जो कॉम्प्लेक्स नंबर में काफी इंपॉर्टेंट थे। क्लियर है? ओके, अब आपको ये दिक्कत ना हो रही, जैसे मैंने लिखा देखो, आ, कभी कहीं बता देता हूँ मैं अगर दिक्कत आ रही है किसी को, जैसे मैंने ये लिख रहा हूँ माइनस रूट टू, तो ये इसको मैं टू रूट टू आयोटा लिख रहा था मैंने ऊपर, तो कैसे लिखा देखो, कुछ नहीं किया, रूट टू को अलग किया, ठीक है, और माइनस वन को अलग किया इस तरह से। क्लियर है, ऐसे लिख लिया। तो ये क्या आएगा, रूट टू, इस रूट को इधर ले गए अलग इस पे और इसको अलग ले गए, तो ये रूट टू तो माइनस आयोटा, ये आयोटा के बराबर होता है, ऐसे लिख रहा हूं मैं इसको। क्लियर है जी? तो ये याद रखा कि ऐसे हम मैनिपुलेशन कर रहे हैं। ओके, अच्छा, इनकी मल्टीप्लाई जो कॉम्प्लेक्स नंबर की मल्टीप्लाई होती है वो नॉर्मल तरीके से होती है, जैसे आप नॉर्मल नंबर को करते हैं। जैसे मल्टीप्लिकेशन देख लेते हैं, नाइन पॉइंट देखेंगे, A plus iota B C plus iota D, तो नॉर्मल तरीके से मल्टीप्लाई करो, इसकी मल्टीप्लाई इसमें और फिर इसकी मल्टीप्लाई इसमें, फिर बी की मल्टीप्लाई इसमें बेटा और फिर डी में। तो क्या आएगा, A into C A C, दोनों रियल है, ए और B, A B C D real है, यहाँ पे मैं मेंशन कर रहा हूँ, ए बी रियल है, सी डी भी रियल है। ये क्या आएगा, आयोटा ए डी, आगे क्या आएगा, आयोटा बी सी, और iota into iota minus B D, iota square आ जाएगा ना, ये आयोटा स्क्वायर लिख लेते हैं इसको, लो ठीक, अगले लाइन में कर देते हैं A C iota common A D plus B C iota square minus B D, तो मल्टीप्लाई ये आएगी, एडिशन क्या आएगा, Z one plus Z two, तो रियल पार्ट रियल पार्ट में ऐड होगा और इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट में ऐड होगा। तो A plus iota B plus C plus iota D, तो इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट के साथ ऐड कर दो और रियल पार्ट रियल पार्ट के साथ ऐड कर दो, ठीक है। सेम माइनस के लिए हो जाएगा, रियल पार्ट से रियल पार्ट सेपरेट हो जाएगा और इमेजिनरी पार्ट से इमेजिनरी पार्ट से। देख लो माइनस भी, अगर मैंने ऐसे लिखा है A plus iota B minus C plus iota D, तो माइनस के कारण अंदर के साइन चेंज कर दो, minus C minus iota D, तो क्या आ जाएगा आपका A minus C and iota B minus D, right. तो प्लस माइनस सब आ गया आपका। डिवाइड का देख लो, डिवाइड कैसे करेंगे कि Z one upon Z two दो कॉम्प्लेक्स नंबर जो डिवाइड कर रहे हैं, तो A plus iota B C plus iota D, clear है। तो ये है डिवाइड। तो अभी तो समझो कि रेशनलाइजेशन की तरह है ना, मैंने इसमें इसकी मल्टीप्लाई कर दी, इस नंबर की मल्टीप्लाई कर दी सी माइनस आई डी और सी माइनस आई डी। मैंने जैसे रेशनलाइजेशन में करते हैं root two plus root three लिखा होगा, तो root two minus root three की मल्टीप्लाई कर दो, राइट। जैसे कि आपने रेशनलाइजेशन में पढ़ा है नाइन्थ क्लास में कि रेशनलाइजेशन करना है टू प्लस रूट थ्री का, तो आप क्या करते थे one upon two minus root three का मल्टीप्लाई कर देते, तो उसी तरह यहाँ पे भी है, जो आयोटा के साथ साइन होगा उसको बदल के मल्टीप्लाई कर देंगे। क्लियर? तो कर दो मल्टीप्लाई, तो ऊपर तो आ जाएगा वही A C minus iota A D iota B C और ये आ जाएगा प्लस बी डी। ये मल्टीप्लाई कर लेना, ऊपर करना सिखा दिया मैंने, है ना। और ये देखो A plus B A minus B लिखा है, formula A square minus B square, तो ए स्क्वायर माइनस आएगा लेकिन आयोटा स्क्वायर का वो प्लस हो जाएगा। देखो इन दोनों की जब मल्टीप्लाई करोगे बीच में माइनस आएगा यहाँ पे, लेकिन आयोटा स्क्वायर भी आएगा, तो iota square is minus one, तो इसलिए वो प्लस हो गया, इसलिए यहाँ मैंने प्लस लिखा है। तो C square plus D square. तो इस तरह से आप इसको क्या लिख सकते हो, A C plus B D upon अलग अलग कर दिया मैंने, डिवाइड, और आयोटा ले लिया, B C minus A D upon C square plus D square. तो ये आपका इमेजिनरी पार्ट है और ये आपका रियल पार्ट है। तो डिवाइड में आप इस तरह से इनको सेपरेट कर सकते हैं। क्लियर? इनको इस तरह सेपरेट आप कर सकते हैं। तो हमने क्या क्या सीख लिया, एडिशन सीख लिया है ना, सब्ट्रैक्शन सीख लिया, मल्टीप्लिकेशन भी सीख लिया आपने, ये सब चीजें सीख ली हैं। ठीक है, तो आज के लेक्चर में इतना ही, थ्योरी पार्ट हो गया। अगले लेक्चर में इनके इनके ऊपर हम क्वेश्चन करेंगे, है ना। तो किसी को कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकता है, और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम पूरा कोर्स लेके आने वाले हैं इलेवेंथ ट्वेल्थ नाइन्थ टेंथ का मैथ का। तो please is my request, subscribe करें चैनल को। Thank you.